आज हमारे रसोई में बन रहे हैं बेसन के सेव और मूंगफली को मिलाकर हम एक तरह का नाश्ता बनाएँगे, जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और इसे हम स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसके लिए हम लेंगे एक कटोरी बेसन और बेसन में हम दो चम्मच चावल का आटा ऐड करेंगे। चावल का आटा ऐड करने से हमारे सेव क्रिस्पी बनेंगे। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, सिर्फ़ बेसन का भी बना सकते हैं। और यहाँ पर हम अपने सेव को क्रिस्पी बनाने के लिए दो चम्मच सरसों का तेल ऐड करेंगे। बेसन में सरसों के तेल का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए मैं यहाँ पे सरसों तेल ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो अपने पसंद का और भी तेल ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा हींग डाल रहे हैं, जो डाइजेशन के लिए अच्छा है। और यहाँ पर मैं एक चम्मच कसूरी मेथी ड्राई रोस्ट करके उसका पाउडर बनाकर डाल रही हूँ, जिससे कि सेव में स्वाद बहुत अच्छे आते हैं। और यहाँ पे मैं स्वाद के अनुसार नमक डालूँगी और कुछ मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, हाफ़ चम्मच जीरा पाउडर और वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर। और इन सबको मिलाकर हम इसमें एक चम्मच अजवाइन भी क्रश करके डाल देंगे। और सबको मिलाकर हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे आटा की तरह डो तैयार कर लेंगे। इसमें एक साथ ज़्यादा पानी ना डालें क्योंकि बेसन ज़्यादा पानी नहीं सोखता है, इसलिए आप इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर ही इस, इसका डो तैयार करें। एक साथ ज़्यादा पानी डाल देने से हमारा डो थोड़ा ढीला हो जाएगा तो सेव उतने अच्छे नहीं बनेंगे। इस तरह हमारा डो तैयार हो गया है। हम इसे अब तेल लगाकर पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। मैं इस तरह के सांचे से बन, सेव बना रही हूँ। इसमें तीन तरह के जाली हैं, एक एकदम बारीक है, एक थोड़ा उससे मोटा और एक उससे मोटा। तो मैं सबसे मोटे वाले जाली से बना रही हूँ। आप चाहें तो इन दोनों जाली में से भी कोई जाली से बना सकते हैं। इस तरह डो को हम सांचे में डालेंगे। यहाँ पर देखिए हमारा डो ज़्यादा टाइट नहीं है और इस तरह से हम बंद करेंगे। यहाँ पर हम एक कढ़ाई में सरसों का तेल रखे हैं जो गर्म हो गया है। अब यहाँ पर हम इस सांचे से हम सेव तैयार कर लेंगे।
मैं यहाँ पर एकदम गोल सेव नहीं बना रही हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पर तोड़ना है, इसलिए मैं इसके शेप पे उतना ध्यान नहीं दे रही हूँ। इसे हम लो मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे क्योंकि इसे हमें स्टोर करना है, तो इसे लो मीडियम फ्राई फ्लेम में फ्राई करने से अधिक दिन तक इसमें क्रिस्पीनेस बना रहेगा। इसे तेज़ आंच पे फ्राई ना करें, वरना ये ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। इसे फ्राई करने में कम से कम 10 से 15 मिनट लग जाएंगे। यहाँ पर गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, अब इसे हम निकाल लेंगे। और इस तरह हम दूसरे बैच का भी सेव तैयार कर लेंगे। अब उसी तेल में हम लो फ्लेम करके मूंगफली फ्राई कर लेंगे। मूंगफली को आप लो फ्लेम में ही फ्राई करें, जिससे वो अंदर तक अच्छी तरह सीख जाएंगे और क्रिस्पीनेस बना रहेगा। मूंगफली बहुत जल्दी जलते हैं, इसलिए उसे लो फ्लेम में ही फ्राई करें। यहाँ पर मेरे पास कॉर्न चिप्स थे, मैं उसे भी फ्राई कर ले रही हूँ। आप चाहें तो सिर्फ सेव और मूंगफली का ही नाश्ता बना सकते हैं। अब हम सब सेव को अच्छी तरह तोड़ लेंगे। और इसमें हम मूंगफली को ऐड करेंगे। और हम यहाँ पे थोड़े से चिप्स, कॉर्न चिप्स को भी ऐड कर देंगे। और इसके ऊपर हम काला नमक, थोड़ी सी लाल मिर्ची और चाट मसाला डालकर मिलाकर हम इसे इसे हम स्टोर कर लेंगे। और जब भी कोई मेहमान आए या चाय के साथ इसे सर्व करें, खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.